नागरिक्ता संचोधन विधयक को सदन पटल पर रखते हुए ग्रीमिंत्री आमिशा ने कहा कि ये विधयक किसी भी तरह से संविधान के किसी भी अनुच्छेत का उलंगन नहीं करता है। पाकिस्तान, बांगलादेश और अफगानिस्तान से शरनार्थी के तौर पर आए छे धर्मों के लोगों को भारत की नागरिक्ता देने से जुड़ा नागरिक्ता संचोधन विधयक विपक्ष के हंगामे के बीच लोग सभा में पेश हुआ। बाद में इसे चर्चा के लिए रखते हुए ग्री मंतरी अमिच शाह ने कहा कि विधयक देश के अलप संख्योकों के खिलाप नहीं है और इसमें सम्विधान के किसी अनुच्छेत का उलंगन नहीं किया गया। जिस बिल को मैं पुरस्तापित करने के लिए प्रस्ताव लेकर आया हूँ वो बिल किसी भी तरह से किसी भी द्रश्टी कौन थे सम्विधान के किसी भी आर्टिकल को आहत नहीं करता है। अमित शाह ने कौंग्रेस पर सीधा हमला बोला और कहा कि अगर कौंग्रेस पार्टी देश की आजादी के समय धर्म के आधार पर देश का विभाजर नहीं करती तो इस विधेयक की जरूरत नहीं पड़ती पूर्व उत्तर के लोगों की चिंताओं को दूर करते हुए अमित शाह ने कहा कि बिल में उत्तर पूर्व के तमाम राज्यों के लिए प्रावधान किये गए हैं आज इस सदन के माध्यम से मैं समगर नोर्थीष्ट की जनता को कहना चाहता हूं कि पूरे नोर्थीष्ट के सभी के सभी राज्यों के चिंताओ का निराकरण इस बिल के अंदर समाईथ है कोई उक्सावे में मताना, कोई आंदोलन मत करना, बहुत हो चुका, अब ये देश सान्ती के साथ आगे बढ़ना चाहते हैं चर्चा के दौरान कॉंग्रेस त्रिनमूल, कॉंग्रेस सहित विपक्षी सदस्यों ने विधय को सम्विधान के मूल भावना एवं अनुच्छेख 14 का उलंगन बताते हुए इसे वापस लेने की मांग की जबकि NDA ने इसका जोरदार समर्थन किया 1955 में नागरिक्ता कानून बना और उसमें ये बात ते की गई, सुनिश्चित की गई कि नागरिक्ता के चार माप डंड होंगे सबसे पहले जनम, दूसरा डिसेंट, तीसरा पंजी करन और चौथा नैच्रलाइजेशन और उसके बाद दोहजार उन्नेस तक उस कानून को आठ बार संशोदित किया गया Sir, what you are doing is not bad, this bill is off-hearted, it's not taking care of the entire country I request you to reconsider, try to be more positive, take positive steps, rather negative steps धर्म निर्पेक्स्ता तो इस देश की मूल भासा है और हम समझते हैं, कि आज ये जो बिल है, वो कहीं से भी धर्म निर्पेक्स्ता के सिद्धान को प्रभावित नहीं कर रहा है धर्म निर्पेक्स्ता के सिद्धान को कहीं से भी प्रभावित नहीं कर रहा है तो इसलिए आज इस दिल को भी हम यह कहेंगे कि धर्म निर्पेच्टा की रक्षा के लिए बलकि इस देश के जो हिंदू, सिक, बुद्धिस, इसाई, पार्सी और जैन जो लोग बटवारा के पहले थे और पाकिस्तान जाके बस गया थे आज उनको संबान देने का है और ये धर्म निर्पेच्टा के पक्ष में है और उनके हित पूरी तरह सुरक्षित है पार्लियमेंट टीम के साथ न्यूजनाइट डेस्क, डीरी न्यूज थाल जाज़ के साथ न्यूजनाइग्टा के साथ बस्तों गड़ देने का है झालाओे भी तरह सुरक्षित है विए जो रिए क्ष ध्वार्टा के साथ एक्या जाए की जाएपनू